राहुल जी बतोर प्रोडूसर आप अपनी भोच्परी फिल्मार ही होगी प्यार की जीत प्रोडूसर बहुत सारी फिल्मे कर सकता है पैसे लगा सकता है इसी कहानी पे पैसे चूँ लगा है यह बात आपने सच कहा कि प्रोडूसर बहुत सारी पहानी पे फिल्म कर सकता है और लगा सकता है पैसा चुकि यह सब्जेक जम्रुजे बंटी ने सुनाई उनके फादर जो है इसके राइटर है उन्होंने इसक्रीन पे लिखा है मुझे सब्जेक बहुत एक्साइटेड लग सब्सेट करेंगे तब हम निकरें चल्व करेंगे ऊडरçu अर्वाससर बनाने के लिखांगे बनाये तो मजा नहीं सब्जेक जब आपको खुद नहीं पसंदाया तो उस पे करने का कुई मज़ा नहीं आता तो यह सब्जेक्ट बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा स्टोरी मुझे लगी, इसलिए मैं इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है। खेसारी लाल और सुईटी यह लीड है और जो भी है इस फिल्म में, क्या कहते हैं आप खेसारी को रहा है। बहुत अच्छा था, दोनों ने काफी अच्छा काम किया इसमें, खेसारी चुकि मेरे छोटे भाई की तरह हैं और सुटी जी से बहुत अच्छा कैमिस्ट्री उनकी रही इस फिल्म में, सुटी जी ने भी काफी अच्छा काम किया है, सीनेर एक्टर्स हैं, खेसारी ने भी ब बाहर के लोगों से काम कर रोएं हमें हमेशा ये लगता था कि एक family एक परिवार एक team है और ये टीम वोगे होता है ये पूरे team की जीत है होगी प्यार की जीत एक team की जीत है और इसलिए फिल्म मच्शीं बनी आप Bunty जो है बात कहना गलप नहोगा क्योंकि मैंने उस वक्त उसको कहा था चूख कि मैं हिंधी फिल्मों से बहुत रिलेटेट रहा हूं मुझे पूरी फिल्म नजेर आई तो मगे पूरी फिल्म उसी तरह से बनाएंगे और जब मैंने फिल्म देखा तो मुझे बहुत खुश हुई कि मैंने जो सोचा था उससे बढ़के इन्होंने फिल्म गया है और मुझे उमीद है कि आने वाले समय में बंटी इस्तियाक्षे एक बहुत अच्छे और बड़े डारेक्टर बनेंगे और अच्छे टेक्नीशिन है आपने फिल्मे गाना भी गाया है ये आप छुपेर उस्तव रुस्तव और कि कुछ गाफिश सुनाना चाहिए कि क्या गाया है उसका अला कि दूसरा वर्जन भी है उदूजी की आवाज में लिकिन आप वाला सुनाईए ज़रा इसमें एक किस्ता सा है क्योंकि मैंने कहा कि हम एक टीम की तरह काम करते हैं रिकॉर्डिंग चल रही थी मैं माइक पकड़ा हो गया हमारे तियारो जो है भूशन जी है उन्होंने ये क्लिक को पेपर में डाल दिया अब म्यूजिक डिरेक्टर मेरे पीछे पढ़ गए कि भा प्रजन मेरे उफपर भी है आपको MP3 में मिल जाएगा गाते नहीं चुनाना चाहते है कि क्या आवार इतनी अच्छी नहीं है मेरी बस ऐसी गाते है चलिए होगी प्यार्थी जीद रिलीज होने को है चंद दिन बाकी है ओडियोंस से क्या कहते हैं मैं ओडियोंस से हाज जो कि आप फिल्म को ठेटर में जाके देखें क्योंकि हम इतना मैनत करते हैं इतना उर्जा लोग लगाते हैं और आप किसी छोटे से स्क्रीन पे देखेंगे तो उसका वो मज़ा नहीं आता है जिस तरह से मज़ा ठेटर में आता है तो आप प्लीज इस फिल्म को एंजॉय करि तो आप पीस गो एंग वाच्छ इस फिल्म, थैंक यू थैंक यू रादी, थैंक यू सो बच्छ